चलिए स्टार्ट करते हैं अपना नया chapter, chapter number 10, that is percentage. इसमें फर्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है convert each of the following fraction into percentage. हमें इन सारी फ्रैक्शंस को Percentage में कन्वर्ट करना है। तो कैसे करते हैं फ्रैक्शंस को Percentage में, वो देखेंगे हम इस वीडियो में। अगर आपने मेरे लास्ट के वीडियोस नहीं देखे हैं तो प्लीज़ ज़रूर देख लें, उसकी प्लेलिस्ट का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, या आप मेरी साइट www.elearnmaths.in पे जाएं, सिंपली क्लास क्लिक करें, बुक क्लिक करें और ड्रॉप डाउन के थ्रू किसी भी चैप्टर की एक्सरसाइज का प्लेलिस्ट देख सकते हैं। अब फर्स्ट पार्ट कह रहा है 47/100 है, ये फ्रैक्शन में दे रखा है। अब हमें इसे Percentage में करना है, तो Percentage में कन्वर्ट करने के लिए किसी भी फ्रैक्शन को इंटू 100 कर देते हैं। तो अब देखिए जो कैंसिल होता है उसको कैंसिल कर देंगे। अब ये 100 से 100 कैंसिल हो गया, तो क्या बच गया, 47 बच गया। अब आगे क्या लग जाता है, Percentage का साइन लग जाता है। फिर से बता रही हूँ, फ्रैक्शंस को Percentage में कन्वर्ट करने के लिए इंटू 100 कर देते हैं और जो कैंसिल होता है उसको कैंसिल कर देते हैं और जो बचता है उसके आगे Percentage का साइन लग जाता है। तो ये तरीका होता है फ्रैक्शन को Percentage में करने का। अब नेक्स्ट पार्ट देखते हैं इसी तरीके से 9/20 है, मैंने आपको कहा कि इंटू 100 कर देते हैं, राइट। तो ये कितना आ जाएगा, जो कैंसिल होता है उसको कैंसिल कर देंगे, 0 से 0 कैंसिल हो गया, 2 1 ज़ा 2, 2 5 ज़ा 10, तो ये कितना आ गया, 9 5 ज़ा 45, तो 45% आ गया आंसर। इसी तरीके से थर्ड पार्ट है हमारा 3/8। अब फिर से Percentage में करने के लिए इंटू 100 कर देंगे और जो कैंसिल होगा उसको कैंसिल कर देंगे। तो 4 2 ज़ा 8, 4 into 25 is 100, that's it, और कुछ नहीं कैंसिल हो रहा है। तो अब देखिए ऊपर की ऊपर मल्टीप्लाई, 25 3 ज़ा इज 75/2 परसेंट। अब इसको फ्रैक्शन को फ्रैक्शन में ही नहीं छोड़ सकते, या तो इसको मिक्स फ्रैक्शन में करेंगे या डेसिमल में चेंज कर देंगे, कैसे भी कर सकते हैं। तो ये देखिए 75 को डिवाइड किया 2 से, तो 2 3 ज़ा 6, 15, 2 7 ज़ा 14, 1 बच गया। अब इसके अगर मिक्स फ्रैक्शन में छोड़ना है तो ये आएगा 37 होल 1/2%। और आप चाहें तो इसको डेसिमल में भी छोड़ सकते हैं। कैसे, देखिए यहाँ अगर पॉइंट लगाऊंगी तो यहाँ ज़ीरो आ जाएगा और 2 5 ज़ा 10, तो हमारा कितना परसेंट आ जाएगा, ये पॉइंट में 37.5% भी लिख सकते हैं answer. Let's do next part now. Next part है हमारा 8/125। अब Percentage में करना है तो हम इंटू 100 कर देंगे, तो ये कितना आ जाएगा हमारा, देखिए 25 5 is 125, 25 4 is 100, that's it. और कुछ नहीं कट रहा है तो 8 4 ज़ा 32 अपॉन 5, राइट, इतना परसेंट। तो अब इसको क्या लिख सकते हैं, फिर से डिवाइड करके देख लेते हैं 32 को 5 से, तो 5 6 ज़ा 30, 2 बच गया। तो इसको क्या लिख सकते हैं, होल में अगर लिखना है तो 6 होल 2 अपॉन 5 भी लिख सकते हैं, या हम क्या लिख सकते हैं, देखिए पॉइंट लगाएंगे तो 0 आ जाएगा, 5 4 ज़ा 20, तो दैट मीन्स हम इसको 6.4% भी लिख सकते हैं। तो अगर आप ये वाला आंसर लिख के आए तो भी करेक्ट है, या ये वाला आंसर लिख के आए तो भी करेक्ट है, right answer. Let's do next part now. अब इस पार्ट में कह रहा है 19/500। तो देखिए Percentage में करने के लिए हम इंटू 100 करते हैं और जो कैंसिल होता है उसको कैंसिल कर देंगे। तो देखिए दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कैंसिल हो गए और कुछ नहीं कैंसिल हो रहा है, तो ऊपर 19 बच गया और नीचे 5%। तो अब हम या तो इसको मिक्स फ्रैक्शन या डेसिमल में चेंज कर सकते हैं। तो देखिए 19 को डिवाइड किया 5 से, 5 3 ज़ा 15, 4 बच गया, पॉइंट लगाया 0 आ गया, 5 8 ज़ा 40। तो हमने इसको डेसिमल में चेंज कर दिया, तो डेसिमल में आ गया हमारा 3.8%। Let's do next part now. Next part कह रहा है 4/15। अब Percentage में करने के लिए अगेन हम 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये कितना आ जाएगा हमारा, दैट इज, अब देखिए जो कैंसिल होता है उसको कैंसिल कर देंगे, 5 3 ज़ा 15, 5 2 ज़ा 10 एंड 0, दैट्स इट। और कुछ कैंसिल नहीं हो रहा है, तो ये आ गया 4 इंटू ट्वेंटी इज एट्टी अपॉन 3%। आप डिवाइड कर देंगे तो देखिए 80 को डिवाइड करेंगे 3 से, तो 3 2 ज़ा 6, 2 बच गया 0, 3 6 ज़ा 18, अगेन 2 बच गया। तो ये देखिए कंटिन्यूएशन में रहेगा, 20 फिर 20 फिर 20 आता रहेगा। इस केस में हम मोस्टली मिक्स फ्रैक्शन में चेंज करते हैं, अदरवाइज हम डेसिमल में रहने देते हैं। तो 26 whole 2 upon 3% is the answer. Let's do next part now. Next part में कह रहा है टू अपॉन थ्री को Percentage में चेंज करना है, तो Percentage में चेंज करने के लिए इंटू हंड्रेड कर देंगे। अब देखिए जो कैंसिल होता है उसको कैंसिल कर देंगे, कुछ कैंसिल नहीं हो रहा है तो ऊपर की ऊपर मल्टीप्लाई और नीचे की नीचे, इतना परसेंट आ गया। अब हम इसको डिवाइड कर देंगे, तो 200 को डिवाइड किया 3 से, थ्री सिक्स एटीन, ट्वेंटी हो गया, अगेन थ्री सिक्स एटीन, तो देखिए ये कंटिन्यूएशन में रहेगा, राइट। तो हम इसको मिक्स फ्रैक्शन में लिख देंगे, sixty six whole two upon three percent is the answer. Let's do last part now. Last part है हमारा वन होल थ्री अपॉन फाइव। जब भी मिक्स फ्रैक्शन में दी हुई होती है तो हम इसको सबसे पहले फ्रैक्शन में चेंज करते हैं। तो कैसे, इसकी इससे मल्टीप्लाई और ये प्लस कर देंगे, फाइव वन ज़ा फाइव, उस फाइव में ये थ्री ऐड कर दिया तो एट हो गया, तो एट अपॉन फाइव आ गया। अब इसको Percentage में चेंज करना है तो मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड। अब जो कैंसिल होता है उसको कैंसिल कर देंगे, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन एंड ज़ीरो, तो ये कितना आ गया, eight into twenty is one sixty percent is the answer. Let's do next question now.